नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर और मेरा नाम है चंदन। दोस्तों आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे करके आपको WordPress को 5.7 Version में यहाँ पे अपडेट करना है। दोस्तों अगर आपकी website WordPress में है तो यहाँ पे दोस्तों आपको अपडेट करना आपका बनता है, क्योंकि दोस्तों अगर आप अपडेट नहीं करोगे तो आपका जैसे जो पुराना Version है WordPress का आप उसमें काम करोगे। जो भी WordPress का दोस्तों यहाँ पे अपडेट आता है वो हमें यहाँ पे अपडेट करना होता है। दोस्तों अगर आप अपडेट नहीं करोगे तो आप पुराना Version में काम करोगे। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होता है कि अपने WordPress को आपको लॉगिन करना है। तो जब आप यहाँ पे WordPress को लॉगिन करते हैं तो लॉगिन करने के बाद दोस्तों हमें क्या करना पड़ता है, यहाँ पे टॉप में आ जाता है WordPress 5.7 is available, please update now. तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि अपडेट नाउ करना है। तो अपडेट नाउ करने से पहले दोस्तों आपको चेक करना है कि हमें यहाँ पे क्या क्या मिलता है नए Version में। तो आपको यहाँ पे राइट क्लिक करना है और यहाँ पे आपको open link in new tab करना है। जब आप यहाँ पे ओपन न्यू टैब करोगे तो आपको यहाँ पे सारे डिटेल्स मिल जाएगी कि हम यहाँ पे जिस Version में अपडेट करने चाहते हैं उस अपडेट में हमें यहाँ पे क्या-क्या मिला हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे जो 5.7 WordPress का जो नया Version है उसमें आपको यहाँ पे कलर्स आपको मिल जाएंगे। इस वीडियो को मैं यहाँ से फुल स्क्रीन कर देता हूँ और यहाँ पे आपको बता देगा कि कैसे कैसे करके आपको यहाँ पे नए Version में क्या-क्या आपको मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ से उन्होंने एक इमेज उठाई और यहाँ से उसके बाद उन्होंने यहाँ पे दूसरा इमेज उठाई और यहाँ पे बैकग्राउंड में आपको यहाँ पे मिल रहा है कि हमें कैसे इमेज करके आपको यहाँ पे लगानी है, कि जब आप इमेज लगाओगे तो कैसे करके आपको यहाँ पे दिखेगा। तो ऐसे करके दोस्तों आप भी अपने जब आप आर्टिकल लिखते हैं, पेजेस बनाते हैं तो आपको भी यहाँ पे इस तरह का बैकग्राउंड मिल जाता है। तो आपको यहाँ पे सिंपली क्या करना है, प्लीज अपडेट नाउ पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पे ये अपडेट होने लग जाएगा। तो आपको यहाँ पे फिर से उसके बाद आपको दोस्तों यहाँ पे अपडेट नाउ करना है। जब आप यहाँ पे अपडेट नाउ करोगे तो हमारा जो WordPress है यहाँ पे अपडेट होने लग जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको थोड़ी सी वेट करना होता है, क्योंकि यहाँ पे जितने भी नए नए फीचर्स होते हैं उनको अपडेट होने में दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो थोड़ा सा आपको यहाँ पे वेट करना है। यहाँ पे दोस्तों 5.7 में जो भी यहाँ पे अपडेट है वो यहाँ पे कलर से रिलेटेड है, यानी कि आपको अपने WordPress में आप कलर्स वगैरह ये सब कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा जो WordPress है वो 5.7 में अपडेट हो गया है। अब क्या क्या यहाँ पे नया नया फीचर्स में मिल जाते हैं वो सारी चीजें दोस्तों आपको यहाँ पे देख पा रहे हैं। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है कि गो टू डैशबोर्ड अपडेट्स पे। इस पे जब आप क्लिक करोगे तो दोस्तों हमारे यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। अब आपको दोस्तों यहाँ पे नोटिफिकेशन नहीं दिखा दे रहा कि जो पहले यहाँ पे अपडेट था कि WordPress update 5.7 नए Version में आपको यहाँ पे अपडेट करना है, वो सब चीज़ें दोस्तों आपको यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा है। तो अब यहाँ पे दोस्तों हमारा जो अपडेट था वो हो चुका है। अब यहाँ से दोस्तों हमें जो भी नए नए फीचर्स है वो हमारे WordPress में अपडेट ऑटोमेटिक हो जाएंगे। तो दोस्तों I hope you कि आपके समझ में आ गया होगा कि कैसे करके आपको यहाँ पे अपने WordPress को नया अपडेट करना है, जो नया Version यहाँ पे आया हुआ है 5.7 Version, उसमें कैसे आपको अपडेट करना है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई या वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला है तो प्लीज दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे हम एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।